परिचय हेलो बच्चो आज हम परमानू के क्वांटम यांत्र की ये मौडल के बारे में सीखेंगे द्रव्री का द्वेत वहवाहार तरंग तथा कण के प्रकार का होदा है हाईजेन बर्ग का अनिश्जित्ता का सिध्दानत केवल छोटे कड़ों जैसे की इलेकट्रौन पर लागू होता है परमानू का वहक्षित्र जहां इलेकट्रौन पाई जाने की रायक्ता सरवाधिक रहती है, कक्षक कहलाता है कक्षकों की विशेशता ये होती है कि इनके कौन्टम संख्याएं कहलाने वाली संख्याओं के सेट होते हैं इलेक्ट्रोन कक्षक की उर्जा, आकार, आकरिती तथा दिशा को तीन कौन्टम संख्याओं के उप्योग द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है ये मुख्य कौन्टम संख्या, दिगंशी कौन्टम संख्या तथा चुमकिये कौन्टम संख्या होती है आईए, आज हम इस एकक के माध्यम से परमानु के कौन्टम या अंत्रकिये मौडल के बारे में सीखेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे द्रव के द्वैत वहवाहार पर चर्चा करना हैजनबर्ग के अनिश्चित्ता सिध्धान्त को समझना पर्मानू के क्वांटम यांत्र की ये मौडल का वर्लन करना पर्मानों के क्वांटम यांत्र की ये मौडल की ओर द्रवे का द्वैत वहवाहार 1923 में फ्रांसीसी भौतिक वज्ञानिक लुई दे ब्रागली ने कहा कि प्रकाश की तरह द्रवे की भी द्वैत प्रकृती होती है ये तरंग तथा कंग दोनों के ही कुण प्रतरशित करता है उसने वी वेक से कतिमान M द्रवेमान के एक कंग से संबंधित तरंग के तरंग तैर्थ लेम्डा की करना के लिए एक संबंध बताया जो निम्नाकित है लेम्डा बराबर H बटे MV या लेम्डा बराबर H बटे P जहां H पलांक का स्थिरांग और P कन का संवेख है गतिमान द्रवे कड़ों या वस्तूं से संबंधित तरंगें द्रवे तरंगें या दे ब्रॉगली तरंगें कहलाती हैं ब्रॉगली की अवधारणा के अनुसार इलेक्ट्रों ना किवल कन होते हैं बलकि उन से तरंगों के भीकोन संबंधित रहते हैं इसलिए तरंग के कला में संपून होने के लिए कक्षा की परिधी तरंग देर्थ लेम्डा का पून गुड़ज होना चाहिए इसलिए दो पाई आर बराबर एन लेम्डा जहां आर कक्षा की तरिजिया तथा एन एक पोड़ांख है लेकिन दे ब्रॉगली के समिकरन से हम जानते हैं कि लेम्डा बराबर एच बटे एमवी अता है दो पाई आर बराबर एन गुड़े एच बटे एमवी हैजनबर्ग का अनिश्चित्ता सिध्धांद हैजनबर्ग के अनिश्चित्ता के सिध्धांद के अनुसार किसी छोटे करण जैसे की इलेक्ट्रॉन की सही स्थिति तथा सही वेग का एक साथ निर्धारम करपाना असंभव है गणतिय रूप से इसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है डेल्टा एक्स गुणे डेल्टा पी बड़ा है या बराबर है एच बटे चार पाई के जहां डेल्टा एक्स बराबर स्थिती में अनिश्चित्ता डेल्टा पी बराबर सम्वेग में अनिश्चित्ता बराबर M डेल्टा वी डेल्टा वी कंड के वेक में अनिश्चित्ता है, M कंड का द्रविमान है, H बराबर प्लांक का स्थिरांग है आताह ये निश्कर्ष निकाला जा सकता है कि यदि छोटे कंड की वास्तविक स्थिती ग्यात की जा सकती है तो इसके वेग या समवेग को ग्यात करने में अनिश्चित्ता अधिक होगी तथा वेग सही ग्यात होने पर स्थिती अधिक ग्यात नहीं होगी अनिश्चित्ता सिध्धान्द का महत्व हैजन बर्ग का अनिश्चित्ता का सिध्धान्द केवल सुख्ष्म दर्शी से देखी जा सकने वाली वस्तूओं के लिए महत्पून है तथा ये बड़ी वस्तूओं पर लागू नहीं होता है अती सूक्ष्म वस्तुऊं जैसे की लेक्ट्रॉनों के मामले में प्रकाश की फोटॉन के कंड से टकरानी की क्रिया कंड को इसके सामाने पच से काफी विचलित कर देगी इसके परिडाम सो रूप कण को देखने के लिए प्रयोक्त किये गए एक एकल फोटोन के प्रभाव के कारण कण के प्रक्षे पत्थ तथा वेग एवं समवेग में काफी परिवर्थन आ जाएगा इस प्रकार अती सुक्ष्म कर्ण की इस्तिती मापने की कारवाही इसके समवेग को परिवर्थित करतेगी फोटोन, इलेक्टोन से टकराने पर इससे अप्रतियाशित दिशा में भेज़तेगा हमारे दैनिक चीवन में इस सिध्धान्थ का कोई महत्व नहीं है, ऐसा इसलिए क्योंकि हम प्राया केवल बड़ी वस्तूओं के संपर्क में आते हैं इन वस्तूओं को हम नगन आँखों से देख सकते हैं और इससे इनकी गती में परिवर्थन नहीं होता इन वस्तूओं की स्थिती तथा वेग परिशुद्धता पूर्वक मापे जा सकते हैं क्यूंकि इन उधारणों में वस्तू तथा मापक युक्ती के बीज अंतरक्रिया के कारण वस्तू की स्थिती तथा वेग में परिवर्थन नगने रहता है उधारण एक मिली ग्राम द्रवेमान वाले एक धुल कण की स्थिती में अनिश्चित्ता की गणना करें यदि इसके वेग में अनिश्चित्ता 5.5 गुणे 10 की घात रण 20 मीटर प्रति सेकंड है हल दिया है डेल्टा वी बराबर 5.5 गुणे 10 की घात घटा 20 मीटर प्रति सेकंड एम बराबर एक मिली ग्राम जो की बराबर है एक गुणे 10 की घात घटा 3 क्राम के ह बराबर 6.626 गुणे 10 की घात घटा 34 जूल सेकंड सूत्र से डेल्टा एक्स गुणे M डेल्टा वी अधिक है या पराबर है एच बटे 4 पाई के इस्तिती में अनिश्चित्ता निम्ना नुसार ग्यात की जा सकती है डेल्टा एक्स अधिक है या पराबर है एच बटे 4 पाई M डेल्टा वी के H डेल्टा V M के मान प्रतिस्थापित करने पर हम पाते हैं कि डेल्टा X अधिक है या पराबर है 6.626 गुणे 10 की खात घटा 34 गुणे 3.14 गुणे 10 की खात घटा 3 गुणे 5.5 गुणे 10 की खात घटा 20 के डेल्टा X अधिक है या पराबर है 9.59 गुणे 10 की खात घटा 13 मीटर के बोर मॉडल की विफलता के कारण बोर के मॉडल में इलेक्ट्रोन की तरंग प्रकृति पर विचार नहीं किया गया कक्षा को केवल तभी परिभाशित किया जा सकता है जब इलेक्ट्रोन की सही स्थिती तथा उसी समय उसका सही वेक ये दोनों ही ग्यात हों हैजनबर्ग अनिश्चित्ता सिध्धान्त के अनुसार ये संभव नहीं है हाइडोजन परमानु का बोर का मॉडल द्रवे की दोयत प्रकृति को भी उप्यक्षित करता है तथा ये हैजनबर्ग अनिश्चित्ता सिध्धान्त के विपरीद भी है परमाणू का कौन्टम यांत्र की ए मौडल कौन्टम यांत्र की एक सैध्धांतिक विज्ञान है जिसमें पदार्थ की दोयत प्रकृती पर विचार किया जाता है हाइडोजन परमाणू और श्रोडी जर समिकरण Quantum यांत्रिकी के आधार पर परमाणू का एक नया मौडल विक्सित किया गया और ये मौडल Quantum यांत्रिकी ये मौडल कहलाया इस मौडल में किसी परमाणू में इलेक्ट्रॉन के वैवहार को एक समीकरण द्वारा व्यक्त किया जाता है जो श्रोडिंजर तरंग समीकरण कहलाता है जहां X, Y और Z तीन स्थान निर्दिशांग है M एलेक्ट्रॉन का द्रवेमान है H प्लांक का स्थिरांग है और E एलेक्ट्रॉन की कुलूर्जा तथा V इसकी स्थितिजूर्जा है जाई इलेक्ट्रॉन तरंग का आयाम है और ये तरंग फलन कहलाता है कभी-कभी श्रोडिंजर तरंग फलन को इस रूप में लिखा जाता है H जाई पराबर E जाई जहां H एक गणितिये संकारक है जो हैमिल्टोनियन संकारक भी कहलाता है जाई का महत्व चुंकि एक गतिमान इलेक्ट्रॉन एक तरंग से संबध होता है और तरंग को पूर्टिया इसके आयाम दोरा निर्धारित किया जाता है इसलिए जाई का अर्थ इलेक्ट्रॉन तरंग के आयाम से होता है इसका कोई भौतिक महत्व नहीं होता हाला कि जाई के वर्ग अर्थाद जाई वर्ग का बहुत एक महत्व होता है इलेक्टरॉन तरंग में जाई वर्ग किसी बिंदू पर इलेक्टरॉन की तीवरता बताता है दूसरे शब्दों में जाई वर्ग का ग्यान किसी क्षित्र विशेश में इलेक्ट्रोन की प्रायक्ता का निर्धारन करने में सहायक होता है अता जाई वर्ग को प्रायक्ता घनत्व तथा जाई को प्रायक्ता आयाम माना जा सकता है हाइडोजन परमाड़ों के लिए श्रोडिंजर समीकरण का हल इलेक्ट्रोनों त्वारा घेरे जा सकने वाले उड़ जायस्तर तथा इलेक्ट्रोन का तरंग फलंग पताता है कक्षक तथा कौंटम संक्याएं कक्षक को नाभिक के परिता ऐसे स्थान के क्षित्र के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जहां इलेक्ट्रोन पाई जाने की प्राइक्ता सबसे अधिक रहती है कक्षकों को संख्याओं के एक समुच्च से निर्दिष्ट किया जाता है, जो कौन्टम संख्याएं कहलाती हैं, एलेक्ट्रोन, कक्षक की उड़जा, आकार, आकृती तथा दिशान निर्दिष्ट करने के लिए तीन कौन्टम संख्याएं आवशक होती हैं, ये मुख्य कौन कॉंटम संख्या यानि N मुक्चे कॉंटम संख्या हमें बताती है कि किस मुक्चे उर्जास्तर में इलेक्ट्रॉन उपस्तित है ये कोई धनात्मक पोडांग जैसे की एक, दू, तीन, चार इत्यादी हो सकती है इन संख्याओं से संगत उर्जास्तरों या उर्जाकोशों को KLMN इत्यादी के रूप में निर्दिष्ट किया जाता है एक हाइड्रोजन परमाणों में इलेक्ट्रोन की उर्जा निम्र संबंध द्वारा मुक्चे कॉंटम संख्या से संबंधित है इन बराबर घटा के वर्ग गुणे 2 गुणे पाई वर्ग गुणे M गुणे E की घात 4 बटे N वर्ग गुणे H वर्ग बराबर घटा 2.18 गुणे 10 की घात घटा 18 बटे N वर्ग जूर जहां M बराबर इलेक्ट्रोन का द्रविमान, E बराबर इलेक्ट्रोन का आवेश, H बराबर प्लांक का इस्तिरांक, E N बराबर N वे मुख्यकोश में इलेक्ट्रोन की उर्जा, N बराबर मुख्यकोश को निर्दिष्ट करने के लिए प्रयुक्त मुख्य कौंटम संख्या, K के बराबर कुलॉम नियत स्तिरांग दिगंशी कॉंटम संख्या एल दिगंशी कॉंटम संख्या एलेक्ट्रॉन का कोणिये संबेग निर्धारित करती है। इसे एल त्वारा निर्धिश्ट किया जाता है। एल कमान उपस्तर या उपकोश बताता है जहां इलेक्ट्रॉन इस्थित होता है। ये उस कक्षक की आगरिती भी निर्धारित करता है जिसमें इलेक्ट्रॉन इस्थित होता है। किसी मुखे कोश के अंदर उपकोशों की संख्या उस मुखे उड़ जायस्तर के लिए एन के मान द्वारा निर्धारित होती है। अताहा तटेक मुखे उड़ जायस्तर के लिए ल के शून से लेकर एन एक तक सभी संभव पूरांग संख्या मान हो सकते हैं। N बराबर एक के लिए L का केवल एक मान शुन्य में हो सकता है। इसका अर्थ है कि प्रथम उर्जैस्तर में एक एलेक्टरोन केवल S उपकोश यानि L बराबर शुन्य में उपस्दित हो सकता है। अताहा प्रथम उर्जैस्तर का केवल एक उपकोश एक एस होता है। N बराबर दू के लिए L के मान शुन्य में और एक हो सकते हैं। इसका आर्थ है कि दूतिय मुखे उर्जैस्तर में एलेक्टरोन S उपकोश L बराबर शुन्य में उपस्दित हो सकता है। अताहा दूतिय उर्जैस्तर के केवल दू उपकोश होते हैं जो की दू S और दू P हैं। N बराबर तीन के लिए L के संभावितमान शुन्य एक और दू हो सकते हैं। इसका आशा है कि तृतिय मुखे उर्जैस्तर में एलेक्टरोन S उपकोश L बराबर शुन्य या P उपकोश L बराबर एक या D उपकोश L बराबर दू में उपस्दित हो सकता है। अतात्रितिय उर्जैस्तर के तीन उपकोश 3S, 3P और 3D होते हैं। इसी प्रकार चौते उर्जैस्तर N बराबर 4 के 4 उपकोश 4S, 4P, 4D और 4F होते हैं। चुम्ब की एक कक्षक कॉंटम संख्या यानि M L चुम्ब की एक कक्षक कॉंटम संख्या किसी विशेश उपकोश में इलेक्ट्रॉन अबर की विभिने दशाओं से संबंदित होती है। ये विभिने दिशाएं कक्षक कहलाती हैं। एक मुख्य उर्जा इस्तर के अंदर एक विशेश उपकोश में गख्षकों की संख्या ML तक के मानों की संख्या से व्यक्त की जाती है, जो L के मानों पर निर्भर होती है. शोने के मात्यम से जमा एल से घटा एल तक ML रेंज के मान संभव हैं, अता कुल दो एल जमा एक मान होते हैं, अता किसी उपकोश में कख्षकों की संख्या दो एल जमा एक होती है. एल बराबर शोने के लिए ML का केवल एक मान ML बराबर शोने हो सकता है, इस कार्थ है कि S उपकोश में केवल एक कख्षक है, एल बराबर एक के लिए ML के तीन मान जमा एक शोने और घटा एक हो सकते हैं, इस कार्थ है कि P उपकोश में तीन कख्षक हैं, L बराबर 3 के लिए MLK साथ मान जमा 3, जमा 2, जमा 1, शूने, घटा 1, घटा 2, घटा 3 हो सकते हैं इसकार्थ है कि F उपकोश में 7 कक्षक हैं प्राचकरन कौन्टम संख्या MS प्राचकरन कौन्टम संख्या प्राचकरन कौन्टिये संवेग की दिशा निर्धारित करता है प्राचकरन कौन्टिये संवेग कौन्टिक गृत होता है और अब चुने गए अक्ष के सापेक्ष, इसकी केवल दो दिशाएं हो सकती है प्राचक्रन कॉंटम संख्या के केवल दो मान जमा हाफ और घटा हाफ हो सकते हैं जमा हाफ मान दक्षणा वर्त प्राचक्रन को इंगित करता है जिसे उपर की ओर संकेत करने वाले तीर द्वारा प्रदशित किया जाता है जबकि दूसरा वामा वर्त प्राचक्रन को इंगित करता है जिसे नीचे की ओर साकेत करने वाले तीर द्वारा प्रदशित किया जाता है परमाडों कक्षकों की आकरिती एक कक्षक तरंग फलन जाई के दो फलनों त्रिज्जी फलन तथा कौनी फलन के गुणन फल के रूप में लिखा जा सकता है इसलिए संपून तरंग फलन एक कक्षक को प्रदशित करता है जिसमें त्रिज्जी भाग जाई यानि आर कौन्टम संख्याउं एन और एल पर निर्भर होता है और ये हमें कक्षक के आगार के बारे में बताता है जबकि कोनी भाग कौन्टम संख्याउं एल और एम एल पर निर्भर होता है और ये हमें कक्षक की आगरिती के बारे में बताता है धनात्मक एवं रनात्मक चिन्न ये बताते हैं कि किसी क्षेत्र विशेश में कक्षक तरंग फलन धनात्मक है या रनात्मक ये देखा गया है कि S कक्षक कोणिये तरंग फलन से स्वतंत्र होते हैं सभी S कक्षक गोलिये सम्मे दिखोते हैं पी और डी कक्षक तरिज्जिये तथा कोणिये तरंग फलन पर निर्भर होते हैं प्राइक्ता घनत्व नाभिग से दूरी के फलन के रूप में जाई वर्ग का ग्राफ प्राइक्ता घनत्व वक्र कहलाता है नाभिक के परिता वह स्थान क्षित्र जहां इलेक्ट्रोन पाई जाने की प्राइक्ता सर्वाधिक रहती है कक्षक कहलाता है सीमा सतह आरेक परिसीमा सतह को परिप्रिष्ट भी कहा जाता है जिसे किसी कक्षक के लिए स्थान में आरेक्षित किया जाता है जस पर प्राइक्टा घनत्व जाई वर्ग का मान स्थिर हो परिसीमा सतह है जो अधिक्तम प्राइक्टा माना की 90 प्रदिशत वाले क्षेद्र को परिसीमित करती है कख्शक की आकरिति को सर्वोत्तम धंग से वर्णित करती है S कक्षकों के लिए परिसीमा सतह आरेखों की आकरिती गोलिये होती है हालकि S कक्षक का आकार N के मान में बढ़ोत्री के साथ बढ़ जाता है 3 दो P कक्षकों के सीमा सतह आरेख गोलिये नहीं होते प्रतेग P कक्षक में दो पालियां होती है जो नोट कहलाने वाले शोने प्राइक्ता के शेत्र द्वारा प्रत्थक होती हैं तीन दो पी कक्षक क्रमशा X, Y और Z, X पर होते हैं तथा दो पी X, दो पी Y और दो पी Z के रूप में निर्दिष्ट किये जाते हैं कक्षकों का आवेश अबर चित्र S कक्षकों के लिए एलेक्टरौन पाई जाने की प्राइक्ता एक विशिष्ट दूरी पर सभी दिशाओं में समान रहती है दूसरे शब्दों में S कक्षक गोलिये सम्मिती के होते हैं उच्छे तर उड़ जास्तरों वाले S कक्षक भी गोलिये सम्मिती के होते हैं हाला कि वे अधिक विसरित होते हैं, तथा इनके अंदर गोलिय कोश होते हैं, जहां इलेक्ट्रोन पाई जाने की प्राइक्ता शूने रहती है, ये गोलिय नोड कहलाते हैं, दो S कक्षकों में एक गोलिय नोड होता है, कक्षकों की ऊर जाएं, किसी परमाणों में विबिन कक्षकों की आपेक्षी कोड़ जाएं, निरूपित करने वाला आरेक उड़जयसतर आरेक कहलाता है। हाइडोजन परमाणों में केवल एक एलेक्टरोन होता है जो तलस्त अवस्था में कक्षक में उपस्तित होता है हालकि उत्तेजित अवस्था में एलेक्टरोन कोट कर किसी अन्ने उचितर उड़ जैस्तर वाले कक्षकों में जा सकता है Hydrogen तता Hydrogen जैसे दूसरे प्रमाणों में किसी विषेश ऊर्जाइस्टर के सभी कक्षकों की ऊर्जाएं समान होती है उधारण के लिए 2S और 2P कक्षकों की ऊर्जाएं समान होती है समान ऊर्जावाले कक्षक सम्भ्रंश कक्षक कहलाते है बहु इलेक्ट्रोन पर्माडों का उर्जाइस्तर आरेक बहु इलेक्ट्रोन पर्माडों के मामले में विविद्ध कक्षकों की उर्जाएं ना केवल ना भी किये आवेश पर बल्कि पर्माडों में उपस्तित दूसरे इलेक्ट्रोनों पर भी निर्भर होती हैं इस आरेक की मुख्य विशेशताएं निम्न है किसी विशेश उर्जास्तर के विभिन उपकोशों की विभिन उर्जाएं हो सकती है उधारण के लिए 2S उपकोश की उर्जा, 2P उपकोश की उर्जा से भिन होती है किसी विशेश उर्जास्तर में पहल के उच्छता मान वाले उपकोशों की उर्जा उच्छतर होती है किसी विशेश उर्जास्तर में विभिन प्रकार के उपकोशों की उर्जाओं का बढ़ता क्रम निम्न है N का मान बढ़ने के साथ निम्नतर उर्जायस्तर के कुछ उपकोशों में उच्चतर उर्जायस्तर वाले कुछ उपकोशों की तुल्ला में उर्जा अधिक हो सकती है विभिन उपकोशों की उरजाओं का बढ़ता क्रम निम्न है एक बहु इलेक्ट्रॉन परमाणों में विभिन उपकोशों की उरजाओं के आपेक्षिक क्रम को N जमा L नियम की सहायता से पूर्वा नुमा नित किया जा सकता है इस नियम के अनुसार उदा सीन परमाणों में निम्न मानवाले उपकोश N जमा L में निम्नतर उरजा होती है यदि दो उपकोशों का मान एक समान N जमा L हो तो N के निम्नतर मानवाले उपकोश की उरजा निम्नतर होगी परमाणों में कक्षकों का भरा जाना आवबाव का नियम इस नियम के अनुसार पर्माणों की तलस्त अवस्था में कक्षकों को उनकी उर्जा के बढ़ते क्रम में भरा जाता है विभिन कक्षकों की उर्जाओं का बढ़ता क्रम है पाउली अपवर्चन सिध्धांत इस सिधान्द के अनुसार किसी भी परमाडों में दो इलेक्ट्रोन सभी चारो कौंटम संख्याओं के समान समुच्य वाले नहीं हो सकते इससे ये सिद्ध होता है कि किसी कक्षक में दो से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं हो सकते इसके अतिरिक्त यदि किसी कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हो तो उनके प्राचक्रन विप्रीध होने चाहिए हुंड का अधिकतम बहुकता का नियम इस नियम के नुसार किसी विशेश उपकोष पी डी या एफ के कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों का युग्बन तब तक नहीं होता है जब तक उस उपकोष के सभी कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन ना आ जाए इसके तिरिक्त एकल भरे गए कक्षक में इलेक्ट्रोनों में समानांतर प्राचकरन होना चाहिए परमाणों का इलेक्ट्रोनिक विन्यास किसी कक्षक की इलेक्ट्रोन संख्या को निरूपित करने के लिए मुख्य कौंटम संख्या N को कक्षक प्रतीक के पहले लिखा जाता है जबकि कक्षक में इलेक्ट्रोनों की संख्या को मूर्धांक द्वारा दर्शाया जाता है जिसे कक्षक प्रतीक के दाएं और शिर्ष पर लिखा जाता है यदि हमारे पास प्रतम उर्जायस्तर के S कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हो तो इसे एक S वर्ग के रूप में लिखा जाएगा हाइडोजन के लिए हिलियम के लिए लीथियम के लिए बेरिलियम के लिए बोराउन के लिए कार्बन के लिए नाइटोजन के लिए आक्सीजन के लिए पून रूपेन पूरित तथा अर्थ पूरित उपकोशों का इस्थाइद्व सम्मित वित्रण पून रूपेन पूरित या अर्थ पूरित एक ही उपकोश के सभी कक्षकों में इलेक्ट्रौनों का वित्राण अपेक्षाकरित अधिक सम्मित होता है फालसोरूप प्रणाली को अधिक इस्थाइद्व प्राब्द होता है विनमय उर्जा के कारण इस्थाइद्व अर्थ पूरित या पून रूपेन पूरित सम्भरंश कक्षकों में विनमय अधिक संख्या में होते हैं जिसके परिणाम सोरूप इस्थाइद्व की विनमय उर्जा अधिक होती है विनमय का अर्थ एक यही उपकोश में इलेक्ट्रॉनों का एक से दूसरे कक्षक में जाने से है आईए क्रोमियम के 3D की घाद 4, 4S वर्ग और 3D की घाद 5, 4S की घाद 1 विन्यासों में विनमय की संख्या की तुलना करें इस प्रकार 3D की घाद 4, 6S हैACE जो इंगित करता है कि 3D की घाद 4,6 संभावित व्यवस्थाई है 3D की घाद 5, 7S में इलेक्ट्रॉन विन्यासों की कुल संख्या अधिक होने के कारण इसे अधिक स्थायित्व प्राप्त हूता है क्या आप जानते हैं परमाणों इस्तर इमेजिंग से कांच की वास्तविक सनचना का पता लगाया गया इंटेल ने अपना पहला 22NM Quad-Core Atom System एक चिप पर 2014 के आरंप में प्रस्तुत करने की योजना बनाई है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं द्रवे का द्वेत वहवाहार तरंग तथा कंण प्रकृती का होता है वीवेक से गतिमान M द्रवेमान के एक कंण से संबंधित तरंग के तरंग दैर्धे निम्नवत हैं हैजन बर्ग के अनिशित्ता के सिध्धान के अनुसार किसी छोटे कंण जैसे की इलेक्ट्रोन की सही स्थिति तथा सही वेक का एक साथ निर्धारण कर पाना असंभव है गणतिय रूप से इसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है श्रोडिंजर तरंग समीकरन जहां X, Y और Z तीन स्थान निर्धे शांग है M इलेक्ट्रोन का द्रवेमान है H प्लांक का स्थिरांग है E इलेक्ट्रोन की कुल उर्जा तथा V इसकी इस्थिज उर्जा है J इलेक्ट्रोन तरंग का आयाम है और ये तरंग भलन कहलाता है मुखे कौन्टम संख्या हमें बताती है कि किस मुखे उर्जा इस तर में इलेक्ट्रोन उपस्तित है इसे N से निर्धिष्ट किया जाता है. दिगंशी quantum संखिया, इलेक्ट्रॉन का कोणिय सम्वेग, निर्धारित करती है. इसे L दवरा निर्धिष्ट किया जाता है. चुम कि ये कक्षक quantum संखिया, किसी विशेश उपकॉश में, इलेक्ट्रोन अवर की विभिन दिशाओं से संबंदित होती है इसे ML से निर्डिष्ट किया जाता है आव बाव के नियम के अनुसार पर्माणों की तलस्त अवस्था में कक्षकों को उनकी उर्जा के बर्ते क्रम में भरा जाता है पावली अपवर्चन सिध्धान्ध के अनुसार किसी भी पर्माणों में दो इलेक्ट्रोन सभी चारों कौांटम संख्याओं के समान समुच्छे वाले नहीं हो सकते इससे ये सिद्ध होता है कि किसी कक्षक میں दो से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं हो सकते पुर्ण